सब ठीक है, लेकिन बहुत दुख हो रहा है मुझे। तो फ्रेंड्स, ये जो टाइटल है ना, ये है Pappu मामा का। वीडियो आ गई है तो मैंने कहा चलो भाई हम भी आ जाते हैं रिएक्शन लेके। और अगर आप लोग न्यू है इस चैनल पे तो कर दीजिएगा सब्सक्राइब। और रात को भी मैंने एक वीडियो डाला था, लेट नाइट डाला है, जिसने नहीं देखा है प्लीज़ ज़रूर चेकआउट करना। और यार आप लोग लाइक भी कर दो और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। चलो भाई वीडियो स्टार्ट करते हैं। अरे भैया Pappu मामा, इस तरह के टाइटल कब तक लिखोगे, कब तक लोगों को पागल बनाया जाएगा, लोगों को भ्रमित किया जाएगा? डायरेक्ट तो कुछ आंसर देना नहीं है। लोग नीचे कमेंट सेक्शन में आके पूछ रहे हैं, हाँ क्या हो गया, तुम्हारा रिश्ता टूट गया, हाँ आप उसका नाम नहीं लेते हो पूरी वीडियो में। पहले तो हमेशा उसका नाम लिया जाता था, अगर आपने नोटिस किया हो तो ये सब चल रहा है भैया प्लानिंग के थ्रू। जैसे मैंने कहा था इस चीज़ को अच्छे से कैश किया जाएगा, लोगों को यही जताया जाएगा कि देखो कितने दुख तकलीफ है और सबको बराबर स्क्रिप्ट मिल गई। देखा ना, छोटी जीजी कल बोल रही थी कि कुछ ऐसा हो गया था, हम लोग वीडियोस नहीं बना पा रहे थे और परिवार को दुख सुख में खड़ा होना चाहिए, लेकिन कौन सा दुख है अभी तक क्लियर ही नहीं किया जीजी ने। हाँ सबको पागल बनाओ, मतलब दुख और तू तड़ाक पे तो खैर वो आई गई हैं। अगर आपने नहीं देखा तो कल का वीडियो मेरा देख लेना, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया है। बाकी आज की फिर से इस तरह के टाइटल, मतलब समझ नहीं आ रहा भाई। अच्छा खासा तो सब चल रहा है, वहां पे जो बड़कन्नी जिज्जी है वो तो भैया सरप्राइज है, वो वेकेशन प्लान किया हुआ है। हाँ उसकी वजह से तो सब कुछ छोड़ छाड़ के आई है हिमाचल में, अपने घर पे रुक जाती, लेकिन पहले की भाई टिकटें बुक हैं, टैक्सी वगैरह बुक है, होटल बुक है, दूसरा पीआर जिज्जी को मिल गया, कहीं जाने वाली है। हाँ और यहाँ पे फिर भी जताया जा रहा है कि हम लोग बहुत दुखी हैं। वहाँ पे छुटकन्नी जिज्जी भी कह रही है कि परिवार को सबको साथ में होना चाहिए। तो, तो भैया मतलब रुक जाओ, रुक जाओ, कितना पागल बनाओगे, कितना मतलब सही में एक तो हद होती है ना, इतना पागल बनाओ, मतलब इस चीज़ को कैश करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। तो ये जो टाइटल डाले ना, इस चीज़ का दुख है भाई। अब मैं बताती हूँ इनकी वीडियो में क्या है, ठीक है। इन्होंने स्टार्टिंग करी है अपनी वीडियो की, बारिश आज झमझमा के बारिश हुई है, ठीक है, और ओले भी पड़े हैं, लेकिन इनको बस ये दुख है, मुझे लग रहा है कि इनको ये चीज़ का सबसे ज़्यादा दुख है कि भाई जिन चैनल्स को मैंने स्ट्राइक दी थी दबा दबा, वो फिर से वापस आ रहे हैं, फिर से अपना चैनल खोल रहे हैं, लोगों का इतना ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है। इस चीज़ की प्रॉब्लम है ना तुम्हें Pappu. हाँ तो इन्होंने स्टार्टिंग करी है। और जो छुटकन्नी जिज्जी ने कल आपको दिखाई दिया था, हल्का सा आइडिया दे दिया था कि मैं एलईडी पैनल से सारा सामान मैंने हटा लिया है। अब आप पूछेंगे कि एलईडी पैनल से मैंने क्यों सामान हटाया है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। वो नेक्स्ट इसीलिए वजह नहीं बताई थी भैया, वो कंटेंट है। अब एक घर से दो व्लॉगर्स हैं, कुछ तो कुछ तो कंटेंट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो आज ये जो Pappu मामा है उसने दिखा दिया भाई, वो जो एलईडी पैनल रूम में रखा हुआ था उसको शिफ्ट करा गया है, ठीक है, इसके रूम में, और वहां पे साइड में बन रहा है, मतलब तोड़फोड़ हुई है और उसका गेट निकल रहा है, क्योंकि पीछे एक छोटा सा मिनी वॉशरूम है। आज दिखाया वैसे अंदर से ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा वॉशरूम के लिए वहाँ पे गेट बनेगा। तो तोड़फोड़ हो रही है और Pappu मामा के दिल पे ऐसे छुरियाँ चल रही हैं, उसको बुरा लग रहा है, कह रहा मेरा घर टूट रहा है, मैंने इतने प्यार से बनाया, फिर बाद में बात को मम्मी ने बनवाया भैया, मम्मी ने बनवाया, हाँ हमने नहीं बनवाया, मम्मी के पैसे से, मम्मी के पैसे से नीचे का भी बना, मम्मी के पैसे से ऊपर का भी बन रहा है। वाह भाई वाह। कोई ये नहीं बोलेगा कि जो हमारी चुटकन्नी जिज्जी है, प्रीतो जिज्जी, वो सास ससुर इस तरह के टाइटल डाल डाल के, हाँ ननद, इन लोगों को गंदा बोल बोल के जो पैसा आ रहा है उससे ये घर बन रहा है। लेकिन ना कोई ये थोड़ी बोलेगा ससुराल को बदनाम करके मैं कमा रही हूँ। खैर, और इनकी आज की वीडियो में आ, जैसे ये दिखाया गया कि वही तोड़ फोड़ हो रही है, ले दिखा रहे हैं, फिर ऊपर का जैसे इनका आजकल कंटेंट चल रहा है, नया घर बन रहा है, ऊपर काम हो रहा है, और आज बारिश वगैरह आई थी और ओले भी पड़े थे बीच में, वो त्रिपाल लेने, त्रिपाल का जुगाड़ करने गए थे, फिर कह रहे थे कि मैं सीमेंट ख़त्म हो गया है, बाहर सीमेंट लेने गए हैं। अब मुझे समझ नहीं आता सीमेंट ख़त्म हो गया, अरे बग्गा तुम रुको, ठहर जाओ ठहर जाओ, तुम्हारा खुद की सीमेंट शॉप थी, उस सीमेंट शॉप का क्या हो गया? अब जनता जनार्दन ये भी जानना चाहते हैं बग्गा, हाँ मतलब लोगों को तुमने ही बताया था तुम्हारी सीमेंट एजेंसी है या जो भी है वट, उसका क्या हुआ? अब मैं वहाँ पे जा रहा हूँ, त्रिपाल लेके जा रहा हूँ मैं यहाँ से, और मैं ढक दूंगा, और वहाँ आके फिर वही सब कंस्ट्रक्शन का दिखा रहे हैं। बाकी हाँ, इन्होंने आज अपनी वीडियो में एक यूजफुल इन्फॉर्मेशन दी है भाई टरू वालों, जब भी तुम अपना एलईडी पैनल एक रूम से दूसरे रूम में शिफ्ट करो, नीचे दरी बिछा लेना। हाँ, अगर तुम ऐसे लेके जाओगे उठा के, बड़ी मैन पावर मेरे पास नहीं है, मैं बस इसको दरी पे नीचे, ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए नीचे टाइल्स पे और मैट पे, दरी को खिसका खिसका के दूसरे रूम में उसको मैंने एलईडी पैनल को शिफ्ट कर दिया है। खैर हिल्टी वगैरह लेकर आए हैं, हिल्टी इनकी ख़राब हो गई है तो अपने दूसरे, अपने किसी दोस्त से मांग के लाए हैं। बाकी आज तो भाई गाना भी गा रहे थे, आज तो जब ये जा रहे थे स्कूटी लेके, अब गाना भी गाते हुए जा रहे थे। तो देखिए दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे जिज्जी बड़कन्नी जिज्जी वेकेशन पे जा रही हैं, यहाँ पे ये गाने गा रहे हैं, सब कुछ ठीक है, एक बढ़िया से घर बन रहा है। अब तो तीन चार वीडियोस तो दुख दुख के छाप ही दिए, लोगों को पागल बनाते रहो और डॉलर कमाते रहो। अभी किस चीज़ का दुख है तुम्हें? हाँ अभी तो सब कुछ ठीक चल रहा है, तो क्यों लोगों को पागल बना रहे हो? साफ साफ बोलो रिश्ता नहीं टूटा है, सब ठीक है। हम्म वो बात और है, जब पिक वायरल हुई मैंने रिएक्शन चैनल्स को भड़ास निकाली, उन सबको मैंने बराबर स्ट्राइक दे डाली, लेकिन रिएक्शन चैनल वाले ने भी एक ज़ोरदार हमें तमाचा मार दिया, दोबारा खड़े हो गए और दोबारा व्यूज़ आ रहे हैं और उनसे ज़्यादा अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, तो ज़ोर का तमाचा तो Pappu तुमको लगा है। हाँ तो इसके और कुछ नहीं है इनकी वीडियो में, आज पूरी वीडियो में इन्होंने यही दिखाया, तोड़ फोड़ हो रही है, बारिश आ रही है, हेल स्टॉर्म आ रहे हैं, मतलब वो सब ओले वगैरह पड़ रहे हैं और बच्चे की आवाज़ दूर दूर तक नहीं आ रही है। अब सोचिए उस माहौल में बीच में एक सीन में प्रीतो जिज्जी को दिखाया गया है, जिसमें I think वो फ़ोन पे ही लगी थी, फ़ोन पे ही बिजी थी, I think comments पढ़ती हैं या जो भी पढ़ती हैं, लेकिन कभी जितने भी कमेंट्स आते हैं उन्हें ब्लॉक भी तो करने पड़ते हैं ना, क्योंकि इतने सारा प्यार जो उनको मिलता है भर भर के, जो अरे भाई बहुत सारा प्यार मिलता है जिज्जी को, उन सबको इतना प्यार मिलता है कि ब्लॉक करने पड़ते हैं, जितने व्यूज़ आते हैं उसके हिसाब से कमेंट्स बहुत कम होते हैं।
फिर ये आ, अपनी मम्मी को लेने गए हैं शाम को कि बारिश आ जाएगी, मैं अपनी मम्मी को ले आता हूँ। और कह रहे थे बहुत स्वाटिंग हो रही है, बहुत मिट्टी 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 हो गई है तोड़ फोड़ के चक्कर में, अपना घर भी दिखा रहे हैं दाएं बाएं से। मम्मी का रिएक्शन लिया है, मम्मी आई तो मम्मी कह रही कि कितना सोना लग रहा है। अरे भाई आंटी जी के सामने सारा आ, जब वो जाती हैं वो आके बस वो देखती है कि उनको काम हुआ मिल गया। जितना बीच में कितने बार चाय बनती है लेबर्स के लिए, कितने बार झाड़ू लगती है, कितने बार गंदगी, सोचिए इन सब चीज़ों में प्रीतो जिज्जी कितने बार झाड़ू लगाती होगी, कितने बार पोछा लगाती होगी, कितने बार चाय बनती होगी लेबर्स के लिए, ठीक है। तो इस बीच में बच्चे को भी नहीं दिखा रहे हैं तो क्या ही हालत होगी। कितना जब घर में कंस्ट्रक्शन का काम होता है वो भी रहते रहते उसी घर में, तब आप सोच सकते हैं कितना फैल जाती हैं चीज़ें और कितनी मुश्किल होती है। लेकिन यहाँ पे जिज्जी को कोई प्रॉब्लम नहीं है भैया। यही चीज़ें अगर ससुराल में होती तो ये भी एक अत्याचार हो जाता और ये भी बहुत बड़ा अत्याचार होता है ना, कि मेरे बच्चे के साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ। लेकिन यहाँ पे जिज्जी चुप, ठीक है। और बच्चे को तो खैर ये लोग बिल्कुल दिखा ही नहीं रहे हैं और बहुत मिट्टी भी, मतलब इतनी मिट्टी मिट्टी में रह रहे हैं ये लोग, सब चीज़ें कर रहे हैं। और साथ साथ दिए कि जिज्जी वॉज लाइक बस मैं तो मस्त हूँ भाई, मैं बस, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ सोशल मीडिया पे आके दुख दिखाओ, चाहे दुख हो भी ना, ठीक है, तो सब कुछ तो मस्त चल रहा है, घर बन रहा है। बाकी मम्मी आई तो मम्मी कह रही कि सोना लग रहा है, आंटी के सामने तो भाई ना चाय आंटी को बनानी पड़ रही, ना सफाई करनी पड़ रही है। और जिज्जी कह रही थी मैं यहाँ पे अभी पोछा लगाऊंगी, पोछा। तो बाथरूम की बात हो रही, फिर ये कह रहा है कि भाई मेरा गला ख़राब हो गया, कल मैं पता नहीं कहीं से कड़ी वड़ी खा के आया था और मुझे बुखार जैसा लग रहा है, और अगर मेरे को बुखार आ गया तो ये घर कौन बनेगा, इस घर का क्या होगा भाई, इतने लोगों को मैं जला रहा हूँ, देखो मैं घर बना रहा हूँ। हाँ ये बात और है कि घर का सारा पैसा कौन दे रहा है, छुटकन्नी जिज्जी, उनसे ही ले लेके। ये बात और है, मम्मी के रिटायरमेंट के पैसे से पहले नीचे का भी मम्मी ने दिया, ऊपर का भी मम्मी ने दिया, हाँ वो सब बना जा रहा है, ये बोल रहे हैं। बाकी कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वो रिश्ता विश्ता जो भी टूटना था वो सब ठीक हो गया, बीच में कोई प्रॉब्लम हुई थी लेकिन बात बात करके सब ठीक हो गया। लेकिन यहाँ पे अभी इस चीज़ को मुझे बताओ Pappu, कब तक कैश करोगे, कब तक दुख दर्द तकलीफ ये इस तरह के टाइटल्स आएंगे। हम्म तो इस इसके बाद फिर वहाँ पे जो लास्ट में कहते हैं कि मैं तुलसी डाल के गर्म पानी में इलायची वगैरह डाल के पी लूँगा, मैं दवाई नहीं खाना चाह रहा हूँ कोई, ताकि ठीक हो जाऊँ, अगर मेरा बुखार नहीं गया है ना तो तो मुझे दिक्कत हो जाएगी, फिर घर कौन बनाएगा। और आप लोग बताओ भाई, टरू वालों से बोला गया, टरू वालों जल्दी से बताओ कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा जो हम लोगों ने ये जो गेट निकलवाया है इस कमरे में, है ना, और ये जो जिस तरह का मैंने आपको आइडिया दिया है कि एलईडी पैनल को हमने कैसे शिफ्ट किया नीचे, है ना, दरी बिछा के और दरी को ऐसे खिसकाते हुए लेके गया। तो बताओ भाई, आज देखो मैंने कितना यूज़फुल इन्फॉर्मेशन दिया, आप लोगों को पता ही नहीं था कि इस तरह भी शिफ्ट कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स अगर हम बड़ी जिज्जी की बात करें, बड़ी जिज्जी का पूरी प्लानिंग के साथ हुआ है सब। अब देखो इस तरह के टाइटल्स डाल रही हैं, पूरी प्लानिंग के साथ हुआ है सब। और क्या हुआ है जिज्जी, क्या प्लानिंग? अब आप सोचेंगे जिज्जी किस बारे में कह रही है कि पूरी प्लानिंग के साथ हुआ है, चैनल उड़ाने से रिलेटेड, स्ट्राइक से रिलेटेड, ना जी ना।
जिज्जी ने भाई पूरी प्लानिंग कर लिया वेकेशन पे जा रही है। और जहाँ तक मुझे लग रहा है जिज्जी कहीं गोवा तो नहीं जाने वाली है, क्योंकि जिज्जी कह रही है कि मैं हिमाचल जा, हिमाचल तो अनप्लान्ड ट्रिप था जी। उससे पहले ही हम लोगों ने प्लानिंग कर ली थी। जैसे बोल रही थी ना, एक एक सरप्राइज़ आने वाला है, हम लोग जाने वाले हैं, उसी की जिज्जी तैयारी कर रही है। कल आपने देखा ही था, जिज्जी ने किस तरह से अपनी जो वो बैग है भगवान, पूरा उसको इतने अच्छे से धोया कि पानी अंदर भी चला गया, है? बैग चकाचक कर लिया है और जिज्जी की प्लानिंग है और टैक्सी वगैरह सब बुकिंग वगैरह सब कुछ हो गई तो कहीं ना कहीं फिर से एक नया प्रमोशन है, कहीं नई जगह जाने वाली है। और आज आज सूट वगैरह भी दिखा रही थी जिज्जी, आज नहा धो के बैठ गई है, बाल खोल के सुखा रही है और कह रही कि सब्जियाँ भी आ गई, फल भी आ गए। और ये एक सूट है जो मैंने फेस्टिवल वगैरह आ रहे हैं तो मैंने सोचा था मैं एक मंगा लूँ। I think आंचों का सूट था, स्मॉल साइज़ ऑर्डर किया था, जिज्जी पहन के बैठ गई हैं और रील वगैरह भी बना ली है सूट में। बाकी सुपर डुपर एक्साइटेड है जिज्जी अपनी आने वाली वेकेशन के लिए। तो जिज्जी कह रही है कि अभी तक मैं इतनी कंसिस्टेंट नहीं हो पा रही थी व्लॉगिंग में क्योंकि मैं वहाँ से आई थी, है ना, अभी मेरा, लेकिन अब मैं उस पर आ रही हूँ, लाइन पे आ रही हूँ। अब भैया अब मैं व्लॉग ही शूट करके एडिट करके डाल दूँगी और आज जाएंगे दो दो व्लॉग। जिज्जी कह रही थी मैं वहाँ पे गई हिमाचल तो अनप्लान ट्रिप था, जाना पड़ा, हमारे इतने खर्चा भी हो गया, भाड़ा भी लगा, हाँ, और रिलैक्स भी नहीं कर पाए वहाँ पे। अब रिलैक्स करने के लिए जाएंगे जिज्जी, कहाँ हो सकता है जिज्जी गोवा ही जा रही हूँ दोस्तों। खैर आज की वीडियो में इस तरह का टाइटल क्यों डाला, सब प्लानिंग के साथ कि प्लानिंग मतलब ट्रिप की करी है जिज्जी ने, एक एक चीज़ जिज्जी सोच के। और फिर पिंक्स पिंक वो शर्ट पहन के बैठी थी, तो फिर जयपुर हमारी लास्ट ट्रिप हम गए थे जयपुर, मैंने यही शर्ट पहनी थी, मुझे वही सब याद आ गया, कितने हमने मज़े किए थे। और अब तो हम बहुत टाइम बाद जा रहे हैं। हाँ, तो पहले भी हम लोग जाने वाले थे गोवा, ठीक है, जब हम लोग इससे पहले वाले घर में थे, लेकिन सब लोगों ने कह दिया भाई गोवा वहाँ पे बहुत बारिश हो रही है, है ना, अभी मत जाओ, कोई फ़ायदा नहीं है ऐसा, तो जिज्जी को रोक दिया। तो अब जिज्जी का फिर बन गया है प्लान, तो उसी रिगार्डिंग वो बाकी सूट ही दिखाया पूरी वीडियो में। और वो जो कल लेकर आई थी अपनी फ्रेंड का, जिसमें सांभर उत्तपम रखा था, वो जिज्जी ने धो दिया और वो कह रही थी मैं लौटा दूंगी अपनी फ्रेंड को। बाकी अपने तीन वो नारियल दिखा रही थी और कीवी दिखा रही थी, वो रखी हुई है। बाकी आज का वीडियो यही था। तो जिज्जी जा रही है वेकेशन पे वहाँ पे, और Pappu ने फिर से दुख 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 करके रोया, जबकि अच्छा खासा कुछ भी नहीं है, सब ठीक है, कोई दुख नहीं है Pappu, अब तो सब कुछ ठीक है, तो क्यों यहाँ पे लोगों को सी बना रहे हो, है ना फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। बाकी मैंने आपको बता दिया दोनों की वीडियोस में क्या है। छुटकन्नी जिज्जी का आएगा, फिर से वो दुख दर्द रोने वाली चीज़ें लेकर आएंगी, डिप्रेशन देंगी, नेगेटिविटी देंगी, ज्ञान देंगी, मक्खियों को भगाते हुए झूले पे बैठ के ज्ञान दिया जाएगा, जब जिसका दिल बिल्कुल भी इतना सा भी खुद <laughs> अपने पे इम्प्लाई अपने पे अप्लाई नहीं करती हैं। चलिए, चैनल पे नहीं हो तो कर दो सब्सक्राइब, और अगर वीडियो ज़्यादा अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर भी कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।